बड़ी संवेदनशीलता के साथ, सेंसिटिविटी के साथ पूरे विषय को रखा है। और एक पैराग्राफ जो आज प्रधानमंत्री जी ने कहा है, मैं सर्वप्रथम उसको यहां अनुमोदित करना चाहूंगा, उस विषय को यहां रखना चाहूंगा। तत्पश्चात आज के विषय पे मैं संक्षेप में कहूंगा और सारगर्भिता के साथ उस विषय को आदरणीय दुष्यंत गौतम जी रखेंगे। एक वीडियो की प्रस्तुति भी होगी। आज प्रधानमंत्री जी ने कहा, और मैं कोट करता हूं, मानव अधिकार का बहुत ज्यादा हनन तब होता है जब उसे राजनीतिक रंग से देखा जाता है, राजनीतिक चश्मे से देखा जाता है, राजनीतिक नफा नुकसान के तराजू से तौला जाता है। इस तरह का सिलेक्टिव व्यवहार लोकतंत्र के लिए भी उतना ही नुकसानदायक होता है। यह आज खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन को संबोधित करते हुए उन्होंने देश को याद दिलाया कि ह्यूमन राइट्स, मानव अधिकार एक बहुत महत्वपूर्ण, बहुत संवेदनशील विषय है। अगर इसमें पक्षपात पूर्वक रवैया हो, इसमें एक बायस्ड एटीट्यूड हो और इसमें हम राजनीतिक पुट देने की कोशिश करें कि ये जो घटनाएं हो रही है वह हमारे राज्य में हो रही है जहां कांग्रेस के शासन है और इस कारण से हमें चुप्पी साधना चाहिए, और बाकी घटनाएं दूसरे राज्यों में हो रही है इसलिए इन घटनाओं के आसपास हमें राजनीति करना चाहिए, तो कहीं ना कहीं यह भी मानव अधिकार का हनन है। This is also in a way hurting the human sentiments and human rights if you try to be selective in raising human rights. कुछ उदाहरण आज हम देना चाहेंगे। आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में किस प्रकार की राजनीति करने की कोशिश हो रही है। बार बार भारतीय जनता पार्टी ने कहा है और आज पुनः मैं कहता हूं, लखीमपुर खीरी में जो हुआ है वो दुखद है। उस पूरे विषय में एक अनबायस्ड इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, किंतु दुखद है कि जिस प्रकार की राजनीति कुछ राजनीतिक पार्टी कर रही है और वोट की खेती करने की कोशिश कर रही है, वो हम सब देख रहे हैं, और खास करके गांधी परिवार। आज कुछ प्रश्न हम गांधी परिवार से पूछना चाहते हैं। प्रियंका जी और राहुल जी आज अपने आप को champions of Dalit right, champions of human right के रूप में प्रोजेक्ट कर रहे हैं। मगर प्रियंका जी, क्या यह सत्य नहीं है कि राजस्थान के प्रेमपुरा गांव, जो राजस्थान के हनुमानगढ़ के जिले में है, इस गांव में, प्रेमपुरा गांव में आज से चंद दिनों पहले जगदीश मेघवाल नामक एक युवा को जिस प्रकार से पीट पीट के पीट पीट के बेरहमी से मार दिया गया, उसे मौत के घाट उतार दिया गया और उसके बाद उसके मृत शरीर को उसी जगदीश मेघवाल के घर के सामने, उस दलित परिवार के सामने फेंक दिया गया जिस घर का वो बच्चा है, और पूरे के पूरे जघन्य कृत का वीडियो बना करके उसे सोशल मीडिया में वायरल किया गया ताकि एक संदेश राजस्थान के दलितों के बीच में जाए कि दलित सर उठा के नहीं जी सकता है, दलित को केवल और केवल सर झुका करके, सर नीचे करके जीने का अधिकार है। आखिर क्यों इतना बड़ा जघन्य अपराध राजस्थान में हो जाता है? जगदीश मेघवाल को मार दिया जाता है, उसकी लिंचिंग हो जाती है, मगर क्या आपने राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा, अखिलेश यादव, इनमें से किसी को वहां जाते हुए देखा? क्या आप बंगाल के किसी नेता को वहां जाके धरना देते हुए आपने देखा? नहीं, किसी ने ट्वीट भी नहीं किया, किसी ने Facebook में भी एक पोस्ट नहीं छोड़ा, किसी ने इस विषय पे चर्चा भी नहीं की। आप याद करिए, आज से कुछ दिनों पहले, लगभग सात आठ दिन पहले, राजस्थान के ही जालोर में जितेंद्र बामनिया, यह भी एक दलित युवक है, उसके साथ किस प्रकार से लिंचिंग करने की अटेम्प्ट होती है, उसे पीटा जाता है, उसे मारा जाता है, सार्वजनिक रूप से उसको अपमानित किया जाता है, मुर्गा बनाकर उसे बैठाया जाता है, जूतों से उसे मारा जाता है, डंडों से उसे मारा जाता है। यह सब कुछ होता है, किंतु राजस्थान की प्रशासन चुप है। राजस्थान की प्रशासन इस पे कुछ नहीं कर रही है, कोई कार्रवाई नहीं होती है। क्यों? राजस्थान का दलित दलित नहीं होता है, राजस्थान के दलित का कोई मानव अधिकार नहीं है। क्योंकि कांग्रेस पार्टी को राजस्थान के दलितों पे हो रहे अत्याचार से कोई वोट का फायदा नहीं होने वाला है, वहां वोट का नुकसान होगा कांग्रेस पार्टी का। इस कारण से वहां के दलितों का अधिकार दलितों का अधिकार नहीं है, उस विषय पर चुप्पी साधना, किंतु दूसरे राज्यों में जाकर के वहां एनार्की, अनरेस्ट और वहां पर सड़क पर लड़ाई करने का प्रयास करना, यह कांग्रेस पार्टी का चरित्र बन चुका है। आप जानते हैं, जो प्रेमपुरा गांव के विषय में मैंने बताया, जगदीश मेघवाल जी के विषय में, मृत हो गया जगदीश मेघवाल, उसके मृतक शरीर को फेंक दिया गया उसके घर के सामने, केस रजिस्टर नहीं हुआ। सम, सम, जो समस्त दलित परिवार हैं उस क्षेत्र के और पूरे राजस्थान के दलितों को प्रोटेस्ट में उतरना पड़ा कि जब तक कोई गिरफ्तारी नहीं होगी हम क्रिमेट नहीं करेंगे बॉडी को, हम, हम अंतिम संस्कार नहीं करेंगे बॉडी, तब जाके एक आध कोई अरेस्ट हुआ है। यह परिस्थिति आज राजस्थान में दलितों की है। योगेश जाटव, 19 वर्ष का यह बालक योगेश जाटव अलवर का है, राजस्थान के अलवर का है। क्या हुआ वहां पे? केवल उसके बाइक का शीशा जो है वो किसी के गाड़ी के साथ हल्के से छुआने से, लगने से, विशेष समुदाय के लोग, न्यूज़पेपर में लिखा है विशेष समुदाय के लोग, उन्होंने पीट पीट करके योगेश जाटव की हत्या कर दी, मृत्यु को प्राप्त हो गया योगेश जाटव। क्या एक दिन भी आपने टीएमसी के नेताओं को सुना कि वो आंसू बहा रहे हैं कि जो हुआ योगेश जाटव के साथ अनुचित हुआ? क्या एक दिन भी राहुल गांधी ने ट्वीट करके कहा कि democracy is finished in India, in Rajasthan democracy there is no place for Dalits? एक दिन भी राहुल गांधी ने कहा? एक दिन भी राहुल गांधी ने कोई ट्वीट योगेश जाटव पर नहीं किया, क्योंकि योगेश जाटव की यह गलती थी कि वो राजस्थान का दलित था, वो राजस्थान का निवासी था और राजस्थान में कांग्रेस का शासन है। बंधुगण, झारखंड में भी उन्हीं की सरकार है। झारखंड में सितंबर के महीने में दलित लड़की के साथ गैंगरेप होता है। 16 वर्ष की हमारी छोटी सी बहन, उसके साथ इस प्रकार का जघन्य अपराध होता है। वह भी दलित थी, मगर किसी ने भी उसके मानव अधिकार की चिंता नहीं की। आज भी जो परपीट्रेटर्स हैं वो खुले घूम रहे हैं, क्योंकि ये कांग्रेस शासित राज्य है। बंधुगण, 21% दलितों के खिलाफ जिस प्रकार का माहौल बन रहा है, जो अत्याचार हो रहा है, 21% की वृद्धि हुई है कांग्रेस के शासन में राजस्थान में। यह एनएचआरसी की रिपोर्ट है। उसके बावजूद आज कांग्रेस टस से मस नहीं हो रही है अपने राज्यों में जो अत्याचार हो रहे हैं। हनुमानगढ़ का जिक्र किया तो मुझे लगता है आज वीडियो भी हम दिखाएंगे। उसमें से एक वीडियो हनुमानगढ़ के उन किसानों का है जिन किसानों के ऊपर बर्बरता पूर्वक लाठी और डंडे बरसाए हनुमानगढ़ के प्रशासन ने, वहां की पुलिस ने। कारण सिर्फ इतना था कि हनुमानगढ़ के ये बेचारे किसान अपने अधिकार के लिए, अपने अन्न की खरीदी के लिए कलेक्ट्रेट के सामने प्रदर्शन कर रहे थे। क्यों राहुल गांधी जी, ये प्रदर्शन करना मना है क्या? राजस्थान में दलित, राजस्थान में महिलाएं और राजस्थान में किसान प्रदर्शन नहीं कर सकते? और आप पूरे भारतवर्ष में जा जाके दलितों के, महिलाओं के और किसानों के ह्यूमन राइट्स के चैंपियन बनते हैं। ये कितनी गलत बात है और किस प्रकार की सिलेक्टिविज्म है। ये चयनात्मक राजनीति है। और आज मोदी जी ने कहा कि इस प्रकार की चयनात्मक राजनीति से मानवाधिकार को ठेस पहुंचा है। कल ही मैंने देखा न्यूज में, महाराष्ट्र में, आप याद करिए डोंबिवली और साकीनाका में जो जघन्य रेप केसेस हुए थे, उसके पश्चात नागपुर में जिस प्रकार से गैंगरेप हुआ है एक महिला के साथ, यह विषय भी सामने आया है। और कल हम वह भी वीडियो में देख रहे थे, डिबेट में भी TV के माध्यम से देख रहे थे। वहां जो महा वसूली अघाड़ी, नहीं महाविकास अघाड़ी, महाविकास वसूली जो भी है, वो महाविकास वसूली अघाड़ी, ये वहां डंडे बरसा रहे थे, ये कार्यकर्ताओं के ऊपर डंडे बरसा रहे थे, दुकान बंद करो के धमकी दे रहे थे।
किंतु एक बार भी इन बहनों के लिए, इन महिलाओं के लिए एक बार भी उन्होंने बंद का आह्वान किया कि डोंबिवली में एक महिला के साथ गैंगरेप हुआ, साकीनाका में जो घटना घटी, नागपुर में जो घटना घटी है, जो महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहा है, आज नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की रिपोर्ट देखी, महाराष्ट्र में सर्वाधिक महिलाओं के ऊपर अत्याचार हो रहा है। एक बार भी क्या एमवीए की सरकार ने वहां पर कि दुकान आज बंद होना चाहिए, आज हम बंद घोषित करते हैं महाराष्ट्र में, इस प्रकार का कदम उठाया? नहीं। राजनीति करने के लिए, वोट की राजनीति के लिए वहां पर कल शॉपकीपर्स और दुकानदारों की पिटाई की जा रही थी, बेचारे ऑटो वाले और गरीबों के ऊपर लाठी डंडे बरसाए जा रहे थे। यह हकीकत आज कांग्रेस रूल स्टेशंस के। बंधुगण, अंत में इससे पहले कि हमारे आदरणीय महामंत्री जी बोले, दो चार पॉइंट हैं जो कि नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने बाकायदा एक नोटिस के रूप में चीफ सेक्रेटरी राजस्थान को इसी वर्ष भेजा था। मैं कुछ बिंदु उसमें से पढ़ता हूं ताकि आप समझ सकें कि आखिरकार नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन जो कहती है, कांग्रेस किस प्रकार उस पर चुप्पी साध के रह जाती है। 2021 में ही नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने चीफ सेक्रेटरी और director general of police Rajasthan से कुछ विषय पूछे थे। पहला सवाल, kidnapping of a minor girl at Jalore on 22nd March 2021 and self-immolation by the mother of the victim because of inaction of the authority. Jalore की महिला ने जो अपने आप को जला दिया और जो गैंग रेप उसके साथ हुआ था, किडनैपिंग, उसको लेकर क्यों अथॉरिटी चुप रही? दूसरा, gang rape of a minor at Kota by more than 30 persons between 25 to 2021 to 6-3-2021. Why were the authorities silent? Gang rape of the victim and she was burnt alive at Hanumangarh. 21 का ही है, 2021 का ही है। गैंग रेप होता है हनुमानगढ़ में, फिर विक्टिम को जला दिया जाता है, जिंदा जला दिया जाता है। इस पे राहुल गांधी जी एक दिन, प्रियंका जी आप तो महिला हैं, आप तो महिलाओं के दर्द को समझती हैं, आप खुद कहती है कि मैं महिलाओं के दर्द को समझती हूं, मगर एक बार भी इस पीड़िता के लिए आप गई क्या? नहीं। मगर अपने नेतृत्व को उत्तर प्रदेश में कैसे स्थापित किया जाए, क्योंकि वहां राहुल गांधी अपना नेतृत्व स्थापित नहीं कर पा रहे हैं, इस कारण से वहां मानव अधिकार पर भी राजनीति करना यह आप कर रही हैं। Fourth point, gang rape of a woman at Kota, फिर rape of a woman by ASI when she came to lodge a complaint, rape of a woman at Ajmer, disrobing and beating of a mother and daughter, attempt to kidnap and rape of a teacher. ये संख्या 20-21 तक है, जो खुद ह्यूमन राइट कमीशन ने चिट्ठी लिख करके राजस्थान के डीजी और राजस्थान के चीफ सेक्रेटरी से पूछा है। दुखद है कि ये सब कुछ होता है, होते हुए भी ये जो सारे पॉलिटिकल पार्टीज है जो राजनीति करने आगे आते हैं, वो इन विषयों पे चुप है। मैं इतना ही कहूंगा। अब मैं निवेदन करूंगा कि आदरणीय दुष्यंत गौतम जी इस विषय को आगे बढ़ाएं। आदरणीय दुष्यंत गौतम जी हमारे महामंत्री हैं और इन सब विषयों से उन्होंने अच्छी तरह से इन सब विषयों की जानकारी ली है। एक वीडियो भी है, महामंत्री जी के बोलने के पश्चात ये वीडियो सार्वजनिक रूप से हम आपको दिखाएंगे।
आदरणीय पत्रकार बंधुओं, हमारे मध्य में उपस्थित हमारे वरिष्ठ नेता आदरणीय संबित पात्रा जी, गुरु प्रकाश जी, संजय मयूख जी, अभी जिस प्रकार से संबित पात्रा जी ने दलितों पे बढ़ते हुए अत्याचार पर आपको सब बताया गया है, ये हमारे लिए बहुत दुखदाई है।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।